आइए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ये देखेंगे कि ICICI Bank का DEBIT CARD का यूज़ करके आप कैसे Flipkart पे equated monthly installment या फिर EMI पे प्रोडक्ट्स को खरीद सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे Flipkart अकाउंट में जब भी मैं लॉगिन करता हूँ तो सिर्फ एक ही bank दिखाता है जो EMI के लिए एलिजिबल है, वो भी DEBIT CARD का, वो है HDFC Bank। पर इस वीडियो में मैं आपको स्क्रीनशॉट के माध्यम से आपको दिखाना चाहूँगा कि अगर आप अपने Flipkart अकाउंट में लॉगिन करते हैं और अगर आपको दिखाता है कि आपका ICICI Bank का DEBIT CARD एलिजिबल है, तो उस केस में आप कैसे शॉप कर सकते हैं Flipkart पे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आपका ICICI Bank का DEBIT CARD एलिजिबल है Flipkart पे EMI के लिए, तो उस केस में आपको ICICI Bank की तरफ से एक लाख रुपए तक का फाइनेंस मिल सकता है या फिर एक लाख रुपए तक की आप शॉपिंग कर सकते हैं Flipkart पे। तो देखिए, सबको एक लाख रुपए नहीं मिलेगा, किसी को चालीस हज़ार मिलेगा, किसी को पचास मिलेगा, किसी को अस्सी मिलेगा, किसी को एक लाख मिलेगा। तो आ, ये डिपेंड करता है कि कस्टमर जो है ICICI Bank के, उसका ट्रैक रिकॉर्ड, प्रीवियस bank का ट्रैक रिकॉर्ड कैसा है bank के साथ। तो इस बात का ध्यान रखिए और उस हिसाब से ही आपकी फाइनेंस या फिर लिमिट डिसाइड होगी। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एक चीज़ और है कि bank आपको EMI करने की जो सुविधा दे रहा है उसके लिए bank आपसे कुछ एक्स्ट्रा इंटरेस्ट चार्ज करेगा, तो इस बात का ध्यान रखिए। अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये सोलह प्रतिशत सालाना है या फिर fourteen percent, sixteen percent per annum है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे यहाँ पर फोर्टीन परसेंट पर एनम लिखा है, बट ये स्क्रीनशॉट थोड़ा पुराना है, उस समय फोर्टीन परसेंट पर एनम था, बट अभी जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो ये चेंज हो गया सिक्सटीन परसेंट पर एनम, यानी कि सोलह प्रतिशत सालाना हो गया। तो जो भी आप प्रोडक्ट खरीदेंगे, आप एक बात का ध्यान रखिए कि आपको bank को एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि bank आपको DEBIT CARD पे EMI की फैसिलिटी दे रहा है। उसके अलावा फ्रेंड्स ये है कि आप bank को जो पेमेंट करेंगे तो वो छः महीना, नौ महीना, बारह महीने के टेन्योर पे कर सकते हैं। EMI टेन्योर अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए, आपको जो भी मतलब आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से, और bank को फिर आप पेमेंट करते रहिए। बस एक बात का ध्यान रखिए कि जो भी आपका पर मंथ का जो EMI बन रहा है, जैसे समझ लीजिए आपका तीन हज़ार रुपये बन रहा है हर महीने का, तो उस केस में आप अपने सेविंग्स अकाउंट यानी कि ICICI Bank के सेविंग्स अकाउंट में तीन हज़ार रुपये के ऊपर ही रखिए, क्योंकि एक बार जब EMI आपके अकाउंट पे चालू हो जाएगी DEBIT CARD पे, तो उस केस में bank आपके सेविंग्स अकाउंट से ऑटोमेटिकली पेमेंट को डिडक्ट करता रहेगा, मतलब EMI जो भी रहेगा हर महीने की वो अपने आप कटती रहेगी। तो सेविंग्स अकाउंट में बैलेंस ज़रूर मेंटेन करके रखिए और ये बैलेंस आपके EMI अमाउंट से ज़्यादा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपने Flipkart पे अपने मनपसंद प्रोडक्ट को ऐड कर लीजिए, कर लिया है, तो देखिए जैसे समझ लीजिए उसकी कीमत है twenty nine thousand nine hundred ninety nine, यानी कि उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये समझ लीजिए। तो देखिए यहाँ पर साफ लिखा है EMI, EMI मतलब पेमेंट ऑप्शन वाले पेज में आप देखेंगे EMI लिखा है, ईजी इंस्टॉलमेंट, और इसमें लिखा है get debit card EMI on ICICI ये। तो इसको आप सिलेक्ट कर लीजिए और प्लेस ऑर्डर बटन पे टैप कीजिए।
अब फ्रेंड्स अगले जो स्क्रीन है उसमें आप देखेंगे प्री अप्रूव्ड डेबिट ईएमआई लिखा है और इसमें साफ साफ लिखा है ICICI bank debit card EMI। तो इस ऑप्शन पे आप टैप कीजिए और अगले स्क्रीन पे फ्रेंड्स आपको अपना ईएमआई टेन्योर सिलेक्ट करना है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया था कि छः महीना, नौ महीना, बारह महीना का ईएमआई टेन्योर आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से ले सकते हैं। यहाँ तीन महीने का भी दिखा रहा है। तो जो भी आपकी स्क्रीन में दिखा रहा है टेन्योर ईएमआई का, उसको आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिए। बस एक बात का ध्यान रखिए कि यहाँ पर इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक जो है वो आप चेक कर लीजिए अच्छे से। जो भी आप ईएमआई टेन्योर अपना सिलेक्ट करेंगे उस हिसाब से ये इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक यहाँ पर चेंज होगा। तो जैसे आपने उनतीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे का प्रोडक्ट ऐड किया था तो उसमें बैंक ये जो इंटरेस्ट चार्ज कर रहा है, जैसे अभी स्क्रीनशॉट में आप देख रहे हैं कि सात सौ तीन रुपये चार्ज कर रहा है, तो उस केस में आपकी प्रोडक्ट की प्राइस बढ़ के हो जाएगी तीस हज़ार सात सौ दो रुपये, यानी कि thirty thousand seven hundred two rupees. तो इस बात का ध्यान रखिए आप कि इंटरेस्ट चार्ज बाय बैंक को आप अच्छे से देख लीजिए कि कितना बैंक चार्ज कर रहा है और उसके बाद ही आप प्रोडक्ट को परचेज़ कीजिए। उसके बाद जैसे ही फ्रेंड्स आप कंटिन्यू बटन पर टैप करेंगे, अगले पेज पे आपको अपना ICICI Bank का DEBIT CARD का सोलह डिजिट का कार्ड नंबर, एक्सपायरी डेट, उसके पीछे जो तीन डिजिट का प्रिंटेड सीवीवी कोड या सीवीसी कोड बोलते हैं उसको एंटर करना है और कंटिन्यू करना है। आप वेरीफाइड बाय वीज़ा या मास्टर कार्ड के पेज पे पहुंच जाएंगे। वहां पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे या तो एक ओटीपी आएगा, वन टाइम पासवर्ड, उसको आप एंटर कीजिए, या फिर अगर आपने पहले से वेरीफाइड बाय वीज़ा का पासवर्ड या फिर मास्टर कार्ड सिक्योर कोड का पासवर्ड सेट करके रखा है तो उसको आप एंटर कीजिए और अपने ट्रांजैक्शन को अप्रूव कीजिए। आपकी आ, जो ईएमआई है चालू हो जाएगी कुछ दिनों के अंदर। आपका ट्रांजैक्शन सक्सेसफुली प्लेस हो जाएगा, मतलब ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और बैंक से आपके सेविंग्स अकाउंट से कुछ भी पैसा नहीं डिडक्ट होगा, क्योंकि जो सिलेक्टेड कस्टमर को ये फैसिलिटी मिल रही है DEBIT CARD EMI की, उनके लिए ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी यूज़ होगी। तो फ्रेंड्स मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन एक बार चेक कर लीजिए, उसमें आपको और थोड़ी जानकारी मिल जाएगी। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.